play store reset kaise kare. हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं, अगर आप भी अपने play store को reset करना चाहते हैं, अगर आपका play store काम नहीं कर रहा है और आप उसको जो है यहाँ पे सेटिंग की मदद से आप उसको रीसेट करना चाहते हैं, लेकिन आपको मालूम नहीं है कैसे किया जाता है और कहाँ से किया जाता है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर आप सभी को मैं इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। play store को reset करना काफ़ी आसान है। आपको मैं सबसे आसान तरीका बताने वाला हूं और स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा जहां से आप अपने play store को reset कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आपको play store को reset करना है तो आपको अपने मोबाइल में जो है play store को ढूंढ लेना है। हमारा play store यहीं पे है, तो आपको क्या करना है, play store एप्लीकेशन पे जो है आपको थोड़ा देर प्रेस करके रखना है कुछ इस प्रकार से, जब तक ये ऑप्शन ना आ जाए। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपको दो ऑप्शन आ जाएगा, माई ऐप्स और ऐप इन्फो का। अगर आपके मोबाइल में सिर्फ ऐप इन्फो आ रहा है तो कोई बात नहीं, सिंपली आपको ऐप इन्फो के बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको एक स्टोरेज का बटन मिलेगा, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अगर आपके फ़ोन में यहाँ से नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, आपको सीधे इसे कट करना है। अब यहाँ पे आपको अपने मोबाइल के सेटिंग के अंदर आ जाना है। जैसे ही इसके अंदर आइएगा तो आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और भी नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक ऐप्स वाला बटन दिखाई देगा। बस आपको सिंपली इस ऐप्स वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पे क्लिक कीजिएगा तो आपको फिर से कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे जो है मैनेज ऐप्स वाला एक बटन दिखाई देगा सेकेंड नंबर में, आप देख सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पे क्लिक कीजिएगा तो आपका मोबाइल का जितना भी एप्लीकेशन होगा वो सारा का सारा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको जो है अपना गूगल play store को ढूंढ लेना है। अगर नहीं मिलेगा तो ऊपर में आपको सर्च बार का भी एक ऑप्शन दिख जाएगा, यहाँ पे क्लिक करके जो है आप अपना play store को सर्च कर सकते हैं। हमने जो है यहाँ पे play store लिखा है और हमारा जो play store है वो यहाँ पे आ चुका है। अब आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा तो वही सेम इंटरफेस जो है यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको सिंपली क्या करना है, स्टोरेज वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपको नीचे में जो है एक clear data का ऑप्शन दिखेगा। बस आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद एक पॉपअप आता है यहाँ पे और यहाँ पे लिखा हुआ है क्लियर ऑल डाटा और क्लियर कैच। तो आपको क्या करना है, क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक कर देना है। अगर आप यहाँ पे क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपका जो आईडी है वो डिलीट नहीं होगा, बस जो आपका यहाँ पे स्टोरेज का डाटा रहेगा वही क्लियर होगा और आपका जो play store है वो रीसेट हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, ओके वाला बटन को दबा देना है और यहाँ पर जो है आपका play store reset हो चुका है। अब आपको सिंपली बैक आना है और आपको जो है अपना play store को ओपन करना है और इसी तरह से जो है आप भी अपने play store को reset कर सकते हैं। कैसा लगा वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में जोर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।